आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ में पाए गए थे और इनके जो Characters थे वो Prime Characters थे कि यह लोग अपर राइट यानि Straight खरे हो सकते थे Due to the Vertebral Column और दूसरा जो Characters था Main Characteristic वो था इनका Cranial Capacity जो की थरा 1500 cubic centimeter चली देखते हैं अब Options यहाँ पर क्या क्या है? पहला है Small Teeth Without Large Canines are Slight Curvature of Vertebral Column तो यह बिल्कुल Correct है क्योंकि अगर हम हमारे दातों को या फिर Teeth Arrangement को देखते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि Small Teeth रहते हैं और अगर हम लोग Previous Generation या फिर Ancestors को देखते हैं तो वो लोग क्या है? वो लोग Raw Flesh खाते थे और इसी कारण से उनका जो दात था वो बहुत जादा Large था लेकिन हमारे में ये Small हो चुका है और Canines भी बहुत जादा Long नहीं है जैसे कि Flesh Eating Organisms का होता है Next है Flattened Face Without Muscles and Brow Rages यानि अगर हम लोग पुराने या फिर Ancestors को देखे तो उनका जो Feast Cutting होता था वो बहुत ही जादा Ape-like होता था या फिर Monkey-like होता था क्योंकि उनके मुँ में बहुत जादा Ridges रहते थे और उनका आख भी बहुत जादा अंदर के तरफ घुसा हुआ था जिसको Brow Ridges कहा जाता है और जो कि अभी के अभी के humans में नहीं पाया जाते है Next, rounded skull with downward looking four men magnum ये दोनों जो है skull के अंदर ही present रहते हैं और four men magnum जो है ये skull का ही पार्ट है जो कि modern men में पाया जाता है और पुराने या पिर ancestors में नहीं पाया जाता था और skull जो है ये भी rounded हो गया है नहीं तो पहले जो skull था वो spherical shape पाया जाता था तो इसी वज़े से तीनों characters हमारे correct हैं और हम all of these वाले option को tick कर लेंगे Classics to 12 से लेके meet IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubt net आप या WhatsApp कीजे अपने doubts आच चार्सो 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 पर